इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करेंगे फैन कोड ECS Cyprus T10 के दोस्तों आज के होने वाले मैच नंबर वन के बारे में। दोस्तों आज का मैच नंबर वन AMD और दोस्तों NCT team के बीच खेला जाएगा। यह मैं दोस्तों ध्यान रखिएगा दस बज के तीस मिनट से स्टार्ट होगा। इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको इस मैच से रिलेटेड स्मॉल लीग का फाइनल टीम शेयर कर रहा हूँ। साथ ही साथ दोस्तों आप किस तरह से थोड़ा सा रिस्क लेके ग्रैंड लीग में बेस्ट कॉम्बिनेशन बना सकते हो। सिंपली दोस्तों एक से दो प्लेयर को रोटेट करके कैप्टन बीसी दोस्तों आप कैसे स्मॉल लीग में रोटेट करोगे, किस पे दोस्तों आप ग्रैंड लीग में रिस्क ले सकते हो और दोस्तों क्यों ले सकते हो, सभी की दोस्तों आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा। तो दोस्तों यदि आप इस मैच में सीरियसली इन्वेस्टमेंट कर रहे हो स्मॉल लीग या दोस्तों ग्रैंड लीग में, वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा, वीडियो को दोस्तों समझिएगा, फिर दोस्तों उसके अकॉर्डिंग इन्वेस्ट कीजिएगा। बाई चांस यदि दोस्तों अगर कोई क्वेश्चन हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हो, ठीक ना दोस्तों। अभी के लिए दोस्तों एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, जो भी दोस्तों मैं स्मॉल लीग का भी आपको वीडियो में टीम दे रहा हूँ, टॉस के बाद दोस्तों बाई चांस इस टीम में से कोई प्लेयर ना खेले तो फाइनल कॉम्बिनेशन में आपको फिर से अपडेट करके टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा। आप सभी दोस्त टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिएगा, इसका लिंक दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिल जाएगा, साथ ही साथ दोस्तों कमेंट सेक्शन में भी फर्स्ट कमेंट पिन किया हुआ मिल जाएगा। जाइए दोस्तों टेलीग्राम के साथ जुड़ जाइए। और साथ ही साथ दोस्तों यदि अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो दोस्तों यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट कोशिश कीजिएगा दोस्तों नोटिफिकेशन का घंटी बजा दे, जिससे दोस्तों आने वाले वीडियो का आपको ईजिली नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, ठीक ना दोस्तों। अब बात करें दोस्तों हम लोग AMD और दोस्तों NCT के मैच में कॉम्बिनेशन कैसे बनाएंगे। तो दोस्तों इस मैच का कॉम्बिनेशन हम लोग स्टार्ट करते हैं विकेट कीपिंग सेक्शन से। विकेट कीपिंग सेक्शन में आएगा तो दोस्तों आपको जेड महमूद का ऑप्शन मिलेगा। अब महमूद को दोस्तों हम लोग ड्रॉप तो करेंगे नहीं, because दोस्तों एक बहुत ही अच्छे ऑप्शन है जिन्हें हम लोग कैप्टन बीसी कर सकते हैं। रीजन क्या है दोस्तों, सभी मैच में ओपन बैटिंग कर रहे हैं और दोस्तों बैटिंग से तो यार अलग ही टच में चल रहा है। इस टूर्नामेंट में दोस्तों अभी तक सबसे हाईएस्ट रन स्कोरर इन्हीं का है। और अनदर प्लस पॉइंट दोस्तों क्या है, तो आपको सभी मैच में बॉलिंग भी कर रहे हैं। अब देखो दोस्तों इन्हें सभी मैच में दो ओवर तो बॉलिंग नहीं मिल रहा है, लेकिन दोस्तों एटलीस्ट आपको एक ओवर बॉलिंग भी कर रहे हैं, तो आप इन्हें कैप्टन बीसी भी कर सकते हो आज के मैच में। अब फिर दोस्तों आप नीचे आएगा तो सेकेंड ऑप्शन दोस्तों आपको पी दोयल का मिलेगा। अब देखो दोस्तों आज के मैच में आप चाहो तो दो विकेट कीपर को आप डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो, क्योंकि पी दोयल दोस्तों ओपन बैटिंग करते हैं और इनका भी दोस्तों परफॉर्मेंस अच्छा रहा है। अभी तक टूर्नामेंट में देखें तो चार मैच इन्होंने खेला है जिसमें दोस्तों 86 रन स्कोर किए। अब देखो पी दोयल ना दोस्तों ऐसा बैट्समैन है ना, यदि चलेगा तो दोस्तों आपको 40 से ज्यादा स्कोर करता है और यदि फ्लॉप होता है तो दोस्तों ये 10 से नीचे स्कोर करता है। सिलेक्शन परसेंटेज बहुत हाई है, सामने वाले की टीम में होंगे और बाई चांस दोस्तों ये चल गए और 40 प्लस स्कोर कर गए तो दोस्तों आप वहीं पे लॉस कर जाओगे। और मेनली दोस्तों हेड टू हेड और तीन मेंबर, तो इसलिए दोस्तों मैं पी दोयल को रख रहा हूं। आप ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो डेफिनेटली आप इन पे रिस्क ले सकते हो, क्यों ना, क्योंकि सामने बॉलिंग स्ट्रांग है। फिर नीचे आएगा दोस्तों तो एस रमन में ट्राई नहीं, नहीं करूंगा दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ आपको विकेट कीपिंग से पॉइंट देते हैं, आप भी ड्रॉप कर सकते हो।
फिर नीचे आएगा दोस्तों तो आपको श्रीकांत का ऑप्शन मिलेगा। श्रीकांत का भी दोस्तों देखो तो बैटिंग से कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं रहा है, एक ही मैच जिसमें रहा है जिसमें दोस्तों इन्होंने 20 से प्लस स्कोर किया, अदरवाइज सभी मैच में फ्लॉप गए। और मेनली दोस्तों आपको विकेट कीपिंग से पॉइंट देते हैं। विकेट कीपिंग सेक्शन में बस आप ये दो प्लेयर पे ही फोकस कीजिए। अब बात करें दोस्तों हम लोग बैटिंग सेक्शन, तो बैटिंग सेक्शन में आर मजुमदार आपके टीम में होने चाहिए। कल के दिन दोस्तों इन्होंने बॉलिंग भी किया और सभी मैच में विकेट भी लिए और बैटिंग तो दोस्तों सभी मैच में ओपन कर ही रहे, ड्रॉप नहीं कीजिएगा। फिर नीचे आएगा दोस्तों तो आपको आई जमान का ऑप्शन मिलेगा। अब देखो दोस्तों इस मैच में मैं आई जमान को रोटेट करने वाला हूं और मैं किनके साथ रोटेट करूंगा मैं आगे दोस्तों आपको ऑलराउंडर सेक्शन और दोस्तों बॉलिंग सेक्शन में बताऊंगा, ठीक ना। आप ट्राई कर सकते हो, स्मॉल लीग में बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे क्योंकि आपको टॉप ऑर्डर में बैटिंग कर लेते हैं और आपको दो ओवर बॉलिंग कर लेते हैं। लेकिन मैं इसलिए बोल रहा हूं आपको मेनली मिनी जीएल और ग्रैंड लीग में रोटेट करने के लिए क्योंकि दोस्तों इनका जो परफॉर्मेंस रहा है लास्ट तीन मैचों का उतना अच्छा नहीं रहा है और बैटिंग से तो दोस्तों लास्ट पाँच मैच ले लो तो कुछ खास नहीं रहा है। फिर नीचे आएगा दोस्तों तो आपको जी संगवान का ऑप्शन मिलेगा, डेफिनेटली आपके टीम में होने चाहिए। ओपन बैटिंग करेंगे दोस्तों देओल के साथ और पार्ट टाइम दोस्तों बॉलिंग भी कर लेते हैं। देखो एज अ बॉलर दोस्तों आप इन्हें मत रखना, बट एज अ बैट्समैन आप डेफिनेटली इन्हें ट्राई कर सकते हो, परफॉर्मेंस अच्छा रहा है। फिर नीचे आएगा दोस्तों तो आपको थारानी का ऑप्शन मिलेगा। अब दोस्तों देखो ये बैटिंग सेक्शन में इनका नाम भले ही बस आपको कंफ्यूज करने के लिए दे दिया गया, लेकिन यार इनसे बैटिंग से उम्मीद मत रखना, ठीक ना। बट बहुत अच्छे बॉलर है, विकेट टेकर बॉलर है, सिंपल बोलूँ तो। अभी तक टूर्नामेंट में चार मैच खेले जिसमें दोस्तों आपको पांच विकेट प्रोवाइड कर चुके हैं और चार मैच में सबसे बड़ा प्लस पॉइंट क्या है दोस्तों तो आठ ओवर बॉलिंग के, that mean सभी मैच में दो ओवर बॉलिंग भी कर रहे हैं, विकेट भी ले रहे हैं, मात्र 54% सिलेक्शन है मेरे टीम में दोस्तों रहेंगे। फिर नीचे आएगा दोस्तों तो आपको एक काजी का ऑप्शन मिलेगा। अब काजी को दोस्तों आप चाहो तो ग्रैंड लीग में रोटेट कर सकते हो, किनके साथ करोगे तो दोस्तों जो मैंने आपको ऑप्शन बताया था विकेट कीपिंग सेक्शन से पी देल, आप इनके साथ दोस्तों काजी पे रिस्क ले सकते हो। काजी भी दोस्तों आपको बैटिंग से बहुत ज़्यादा स्कोर करते नहीं है, लेकिन एक अच्छे बॉलर है, कंसिस्टेंट मैं नहीं बोलूंगा क्योंकि दोस्तों यदि ये फर्स्ट ओवर में बहुत ज़्यादा रन दे देते हैं तो कैप्टन इन्हें सेकेंड ओवर नहीं मिलता है, और यदि इनका फर्स्ट ओवर अच्छा जाता है तो सेकेंड ओवर इन्हें चांस मिलता है बॉलिंग करने के लिए। तो आप ग्रैंड लीग में इनको रोटेट कर सकते हो देओल के साथ। बात करें दोस्तों हम लोग ऑलराउंडर सेक्शन, तो ऑलराउंडर सेक्शन में आएगा दोस्तों तो आपको वाई महमूद का ऑप्शन मिलेगा। अब देखो वाई महमूद को दोस्तों मैं स्मॉल लीग में तो डेफिनेटली रखने वाला हूँ। अब देखो कल का यदि आप स्कोर कार्ड देखोगे, स्कोर कार्ड का मैं बात कर रहा हूँ, तो आप बोलोगे यार इस बंदे का तो कल का बहुत ही खराब परफॉर्मेंस रहा है, लेकिन जिन भाइयों ने लाइव मैच देखा है, मैंने देखा है दोस्तों, उनको मालूम है वाई महमूद कल भी बहुत अच्छा इन्होंने बॉलिंग किया था, लक इनका बहुत खराब था। अब देखो फर्स्ट मैच में दोस्तों इनके फर्स्ट ओवर में दो कैच ड्रॉप हुआ, सेकेंड ओवर में दोस्तों एक कैच ड्रॉप हुआ, फिर सेकेंड मैच में दोस्तों इनके फर्स्ट ओवर में एक कैच ड्रॉप हुआ, सेकेंड ओवर में एक कैच ड्रॉप हुआ। डैट मीन दोस्तों कल के दिन इनको टोटल देखो तो विकेट होना चाहिए था टोटल पाँच, लेकिन हुआ कितना तो जीरो। अब देखो ये फील्डर पे डिसाइड करता है कि वो कैच पकड़ेंगे कि नहीं। बहुत ही सिंपल कैच दोस्तों आ रहा था, लेकिन फील्डर छोड़ दे रहे थे। और ऐसे भी दोस्तों यदि आप टी टेन का मैच लाइव देखोगे ना तो आपको मन करेगा जो फील्डर है उसको उठा के बाहर फेंके और खुद से जाके कैच करे। इतना सिंपल ये लोग कैच ड्रॉप करते हैं।
इसलिए दोस्तों मैं वाई महमूद को ड्रॉप नहीं करने वाला हूँ और मैं मैं भी दोस्तों इन्हें कैप्टन भी कर दूं यदि दोस्तों एनसीटी की टीम बैटिंग फर्स्ट करती है, क्योंकि मुझे मालूम है बॉलिंग से आपको ये विकेट देगा, बस बैटिंग से 20 रन दे दिया तो हो गया। नीचे आएगा दोस्तों तो आपको बी खानदूरी का ऑप्शन मिलेगा, अनदर गुड ऑप्शन जिन्हें आप दोस्तों कैप्टन भी सी कर सकते हो। इनका भी परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा रहा है इस टूर्नामेंट में, बॉलिंग बैटिंग दोनों करते हैं, आपको सभी मैच में फर्स्ट राउंड बैटिंग करने आ जाते हैं, एक ओवर पावर प्ले और एक ओवर दोस्तों डेथ में बॉलिंग करते हैं, ड्रॉप नहीं कीजिएगा। फिर नीचे आएगा दोस्तों आर हसीन, कल के दिन दोस्तों इन्होंने क्या परफॉर्मेंस किया है यार, बहुत अच्छा इनका परफॉर्मेंस रहा है, ड्रॉप नहीं कीजिएगा। बहुत ज़्यादा मैच नहीं खेले बट जितना भी मैच खेले आपको बॉलिंग से दोस्तों फ्लॉप होते हैं तो बैटिंग से स्कोर कर देते हैं और बैटिंग से दोस्तों स्कोर नहीं कर पाते तो आपको बॉलिंग से दो विकेट प्रोवाइड कर देते हैं और हमेशा दोस्तों ध्यान रखना डेथ में बॉलिंग करते हैं। नीचे आएगा दोस्तों तो आपको एम रहमान का ऑप्शन मिलेगा। एम रहमान का दोस्तों परफॉर्मेंस देखो तो इस टूर्नामेंट में अभी तक एवरेज ही रहा है। छह मैच इन्होंने खेला है जिसमें आपको छह ओवर बॉलिंग किए और तीन विकेट प्रोवाइड किए। अब देखो इनके बॉलिंग से एक चीज़ तो मालूम चल रहा है कि सभी मैच में इन्हें बॉलिंग करने का चांस नहीं मिल रहा है और सभी मैच में ये विकेट भी नहीं ले रहे हैं। बैटिंग से देखें तो छह मैच में आपको बीस रन स्कोर किए, that means batting से भी ये चीज़ दिख रहा है कि बहुत ज़्यादा स्कोर नहीं कर पा रहे। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों सिलेक्शन परसेंटेज भले ही हाई है लेकिन आपके लिए दोस्तों सभी कॉम्बिनेशन में फिक्स नहीं करना है, आप इन्हें रोटेट कर सकते हो। किनके साथ रोटेट करोगे तो आपको दोस्तों आगे बॉलिंग सेक्शन में जे हसन का ऑप्शन मिलेगा। अब देखो हसन का भी परफॉर्मेंस सेम ही रहा है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ दोनों को आपको रोटेट करने के लिए। हसन दोस्तों इस टूर्नामेंट में खेले हैं आठ मैच, जिसमें आपको मात्र छह ओवर बॉलिंग किए और आठ मैच में मात्र चार विकेट इन्हें मिला है। और बैटिंग से भी देखो तो आठ मैच में सिर्फ और सिर्फ अड़तीस रन ही स्कोर किए, that means batting से भी उतना अच्छा परफॉर्मेंस रहा है। बॉलिंग से भी दोस्तों सभी मैच में बॉलिंग नहीं मिला और सभी मैच में ये विकेट नहीं लिए। तो सेम दोस्तों दोनों का सिचुएशन है, इसलिए दोनों को एक टीम में थोड़ा सा नहीं ट्राई कीजिएगा। ग्रैंड लीग में आप कर लो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन स्मॉल लीग में दोनों में से कोई एक कोई फर्स्ट प्रेफरेंस दीजिएगा। और मैं राइट now दोस्तों एम रहमान को टीम में रख रहा हूँ। नीचे आएगा दोस्तों तो आपको एफ महमूद का ऑप्शन मिलेगा। महमूद को दोस्तों आप इस मैच में चाहो तो रोटेट कर सकते हो, ठीक ना, जरूरी नहीं है इन्हें भी फिक्स करना। परफॉर्मेंस देखें तो छह मैच खेले जिसमें आपको नौ ओवर बॉलिंग किए और छह मैच में आपको पांच विकेट प्रोवाइड किए। फिर नीचे आएगा दोस्तों तो आपको ए राणा का ऑप्शन मिलेगा। राणा दोस्तों इस टूर्नामेंट में देखें तो अभी तक चार मैच खेले जिसमें आपको पांच विकेट प्रोवाइड किए। राणा एक दोस्तों बहुत अच्छे स्पिन बॉलर है। अब देखो यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, यदि एनसीटी की टीम दोस्तों फर्स्ट बॉलिंग करती है तो फिर दोस्तों आप एफ मोहम्मद को ट्राई कर सकते हो। एनसीटी की टीम दोस्तों फर्स्ट बॉलिंग ना करके बैटिंग करती है तो फिर दोस्तों आप यहाँ पे ए राणा के साथ जा सकते हो एज अ लास्ट ऑप्शन। ये हो गया दोस्तों फर्स्ट रोटेशन। सेकेंड रोटेशन दोस्तों यदि आपको लगता है कि आई जमान जैसे लास्ट तीन मैचों में इनका परफॉर्मेंस बहुत ही खराब रहा है, फिर से दोस्तों ये खराब परफॉर्म करते हैं तो ये वाला रिस्क आप दोस्तों ग्रैंड लीग में भी ले सकते हो कि उनके जगह एफ महमूद को दोस्तों टीम में रख ले और नीचे से ए राणा को भी टीम में रख ले। ये वाला रोटेशन दोस्तों आपके लिए जीएल में एक अच्छा बन सकता है। मैं मे भी दोस्तों ये वाला रोटेशन जीएल में ट्राई भी करूँ, थोड़ा सा डिफरेंट जाना यार जरूरी होता है जीएल में। स्मॉल लीग में सेफ चल जाओ, कोई प्रॉब्लम नहीं है। नीचे आएगा दोस्तों तो आपको टी एम एन एल का ऑप्शन मिलेगा। अब दोस्तों देखो ये बाई चांस खेल गया, क्योंकि यार देखो तो लास्ट पाँच मैच से खेल नहीं रहे हैं तो कोई चांस नहीं है। यदि बाई चांस खेल जाता है तो फिर हम लोग सोचेंगे ही नहीं, ए राणा को ड्रॉप करेंगे, इन्हें टीम में रखेंगे। अब देखो इन्हें मैं क्यों टीम में रखूंगा, क्योंकि आपको ये बैटिंग भी करके दे देगा दोस्तों और साथ ही साथ दो ओवर तो कंप्लीट बॉलिंग करेगा। That means एक ऑलराउंडर प्लेयर है, नाम भले ही इनका दोस्तों बॉलिंग सेक्शन में वो तो जस्ट आपको कंफ्यूज करने के लिए दिया गया है, बट एक ऑलराउंडर प्लेयर है। बात करें दोस्तों इस मैच से रिलेटेड कैप्टन बीसी ऑप्शन, तो दोस्तों इस मैच में जो आपके लिए स्मॉल लीग का कैप्टन बीसी ऑप्शन है तो तीन है। एक तो दोस्तों जेड महमूद जो ओपन बैटिंग करेंगे और एक ओवर बॉलिंग कर ले रहे हैं। सेकेंड ऑप्शन दोस्तों आपको मिलेंगे नीचे ऑलराउंडर सेक्शन से वाई महमूद और दोस्तों थर्ड ऑप्शन है खानदूरी। ये दोनों भी दोस्तों एक ऑलराउंडर प्लेयर है, दोनों ने अपनी टीम के लिए बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया है। आप इन्हें भी स्मॉल लीग में कैप्टन बीसी रोटेट कर सकते हो। अब बात करें दोस्तों ग्रैंड लीग के लिए, तो ग्रैंड लीग के लिए मेरे पास तीन बहुत ही बेहतरीन चॉइस है। एक तो दोस्तों आर मजुमदार, जिन्हें जनता कम ट्राई कर रही है लेकिन ओपन बैटिंग भी करेंगे और कल के दिन दोस्तों ध्यान रखना इन्होंने बॉलिंग भी किया और आपको विकेट भी प्रोवाइड किया। सेकेंड ऑप्शन दोस्तों सांगवान, ओपन बैटिंग कर रहे हैं, विकेट थोड़ा सा कम मिल रहा है लेकिन यार देखो ऑलराउंडर प्लेयर है, बॉलिंग कर रहे हैं, कभी भी दोस्तों इन्हें विकेट मिल सकता है। तो ग्रैंड लीग में दोस्तों ये भी एक अच्छे चॉइस बनते हैं। और फिर नीचे से दोस्तों आर हसन, यदि आप एनसीटी के टॉप ऑर्डर बैट्समैन को ड्रॉप कर रहे हो तो दोस्तों आर हसन पे भी आप रिस्क ले सकते हो। रीजन जानते हो क्या है, तो थोड़ा सा नीचे बैटिंग कर रहे हैं, बाई चांस दोस्तों एनसीटी का स्टार्टिंग में ही दो विकेट गिर जाता है तो इनका बैटिंग कब आ जाएगा, तो दोस्तों टॉप ऑर्डर में बैटिंग करने आ जाएंगे, बॉल ज़्यादा मिलेगा खेलने के लिए, आपको ज़्यादा स्कोर करके देंगे और साथ ही साथ आपको दो ओवर तो बॉलिंग कर ही रहे हैं। तो ये वाला भी चीज़ दोस्तों आप ग्रैंड लीग में चाहो तो रोटेट कर सकते हो। राइट now मेरे दोस्तों कैप्टन बीसी वाई महमूद और बी खानदूरी है। अभी के लिए दोस्तों ये टीम मेरा फाइनल टीम है। आप सभी दोस्तों इस टीम का स्क्रीनशॉट ले लीजिए और दोस्तों कॉन्टेस्ट ज्वाइन करके रखिए। और जो भी मैंने दोस्तों ग्रैंड लीग से रिलेटेड आपको टिप्स प्रोवाइड किए, फोकस जरूर कीजिएगा यदि दोस्तों आप ग्रैंड लीग में बेटर रैंक लाना चाहते हैं, ठीक ना। अभी के लिए स्मॉल लीग का टीम के लिए दोस्तों मैं यही बोलूंगा कॉन्टेस्ट ज्वाइन करके रखो। टॉस के बाद इसमें बाई चांस कोई प्लेयर ना खेले, अब्सेंट हो जाए, या दोस्तों टॉस के अकॉर्डिंग कोई भी चेंजेस करना होगा तो फाइनल कॉम्बिनेशन आपको हमेशा की तरह मैं फिर से अपडेट करके टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा। आप सभी दोस्त टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। इसका लिंक दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिल जाएगा, साथ ही साथ दोस्तों कमेंट सेक्शन में भी फर्स्ट कमेंट पिन किया हुआ मिल जाएगा। जाइए दोस्तों टेलीग्राम के साथ जुड़ जाइए। और साथ ही साथ दोस्तों यदि अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो दोस्तों यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट कोशिश कीजिएगा दोस्तों नोटिफिकेशन का घंटी बजा दे, जिससे दोस्तों आने वाले वीडियो का आपको ईजिली नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, ठीक ना दोस्तों। फिर मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट टी टेन के वीडियो में। जय हिंद दोस्तों, take care and bye bye.